बात करने के लिए लॉग इन करें www.astrotak.com यहां पर जुड़ करके पूछ सकते हैं प्रशन कॉल के द्वारा भी और साथ हे साथ अपना प्रशन आप हमें लिख कर भी भेज सकते हैं तो आज हम बात करेंगे बहुत ही खास विशे पे वर्श 2021 को हम अलविदा कहने वाले हैं और वर्श 2021 का अंतिम चंदर ग्रहन भी लगने वाला है अगर हम डेट की बात करें तो यह जो चंदर ग्रहन लगेगा यह लगेगा 19 निम्बर 2021 को यानि अगर देखा जाए हम तिथी की बात करें तो कार्टिक मास की पूर्णिमा तिथी पर लगेगा वर्श 2021 का अंतिम चंदर ग्रहन हाला कि यह चंदर ग्रहन जो है उपछाया चंदर ग्रहन है भारत में यह नजर नहीं आएगा इसलिए सूतक काल को माननेता भी नहीं दी जाएगी मगर वहीं पे अगर हम बात करें 12 राशियों की या उन कुछ राशियों की जिस पे इस चंदर ग्रहन का प्रभाव जरूर पड़ेगा क्योंकि अगर देखा जाए तो चंदर मा जो होता है यह मन का कारग होता है अब के कारण हमेशा ग्रहन लगता है वहीं पे चंदर ग्रहन जो लगता है वो पोड़ने मा तिथी पर लगता है सूर ग्रहन जो लगता है वो अमवस्या तिथी पर लगता है मगर कारण क्या होता है राहू और केतु का राहू केतु चाया ग्रह होते हैं जो की हमेशा उल्टी ह चाल चलते हैं, यानि हमेशा वक्री ही रहते हैं, तो कही न कई यह हमारी लाइफ में, हमारे मन में बहुत सारे illusions, doubts create कर देते हैं, जिसकी वज़ा से चंदर ग्रहन के बाद जो है हमें बहुत जादा negative effect मिलते हैं, अब कौन-कौन जिसको इस चंदर ग्रहन से साफधानी बरतनी की जरूरत है और कही न कई इस चंदर ग्रहन का प्रभाव जो है, हमारी प्रकर्तिक अपदाओं पे भी पड़ेगा वही पे अगर देखा जाए तो राजनीती के शेतर में भी बहुत खल बली आपको देखने को मिल सकती है कही न कई बहुत अधिक विवाद भी आपको देखने को मिल सकते हैं इसके लावा अगर देखा जाए तो इस दुरान जो है कही न कही बारिश बहुत अगर कहें तो बारिश जो है बहुत ही आपको क्योंकि मौसम ऐसा है कि इस समय पर बारिश नहीं होती है मगर वहीं पे कुछ शेत्रों में आपको बारिश इस समय पर देखने को मिल सकती है जिसकी वज़ा से जो हमारी फसल है उस पे बहुत ही इसका नेगिटिव प्रभाफ पड़ेगा वहीं पे देखा जाए तो कहीं न कहीं लोग इस चीज से चंतित भी बहुत अधिक रहेंगे यानि अगर ओल ओवर देखे तो काफी हद तक राजनितिक शेत्र पे इसका प्रभाफ पड़ेगा वहीं पे उथल पुथल आपको देखने को मिल सकती है वहीं पे इसका प्रभाफ जो है हमारी फसल पे हमारे प्रकरती पे काफी हद तक आपको देखने को मिल सकता है वहीं पे अगर हम लोगों की बात करें जातकों की बात करें तो इसका प्रभाफ आपके मन पे बहुत जादा पड़ सकता है क्योंकि अगर देखा जाए चंद्रमा मन का कारक है अब मन को जब ग्रहन लगता है तो कहीं न कहीं हम जो है बहुत जादर negative हो जाते हैं और हम मारे मन में जो है बहुत सारे illusions आने शुरू हो जाते हैं तो लोग जो है इस दोरान नौकरी को लेकर भी काफी हद तक या फिर धन से सम्मंदित भी परिशानी में रह सकते हैं तो हम उन राशियों की बात करेंगे जिसको चंद्र ग्रहन लगने से काफी हद तक परिशानीों का सामना करना पड़ सकता है तो कौन सी वो राशियों होंगी जिस पर इस चंद्र ग्रहन का नकरात्मत प्रभाव पड़ेगा इस विशे पर चर्चा करते हैं तो सबसे बहले हम बात करेंगे व्रिशिब राशी की यानि टॉरस की टॉरस राशी वालों को बहुत अधिक साफधान रहने की जरूरत है इसलिए साफधान रहने की जूरत है व्रिशिब राशी के जातकों क्योंकि जो चंद्र ग्रहन पड़ रहा है यह व्रिशिब राशी में ही पड़ रहा है तो बिराजमान है विरशब राशी के जातकों को इस समय पर बहुत जादा इनका मनज़ है इस दो दूरान उत्पन हो सकती है सेहत का बहुत अधिक ख्याल रखने के विशक्ता है लेंडेन से बचें, अगर आप कुछ भी लेंडेन कर रहे हैं बहुत सो समझ के लेंदेन करें, बड़ा अमाउंट अगर आप कहीं भी इंवेस्ट करते हैं, तो इस समय पे बहुत सो समझ के साबधानी से इंवेस्ट करें नहीं, तो आपको नुकसान पहुंच सकता है, दूसरी राशी की हम बात करेंगे, दूसरी राशी है सिंग, कृतिका नक्षत्र में जो है इसका प्रभाव पड़ेगा, क्योंकि कृतिका नक्षत्र में ये जो चंदर ग्रहन हैं लगेगा, अब कृतिका नक्षत्र जो है कहीं न कहीं सिंग से भी, यानि सूरे का नक्षत्र माना जाता है, तो इसलिए सिंग राशी वालों को इसका बहुत ही ज रख सकता है, फस सकता है, जिसकी वज़ा से आपको धन से सम्मंदत परिशानी अउत्पन हो सकती है, या फिर हम यू कहले, कि धन से रिलेटेड आपको मानसिक तनाफ बहुत जादा बढ़ेगा, तो इसलिए इस चीज का थोड़ा ध्यान रख करके चले, अगर आप कहीं भी ल ड्यान रखने की बहुत अधे का विशकता है, कोई काम अगर बहुत आपका फ्लो में चल रहा है, तो इस समय पर आपका ऐसा कोई काम अटक सकता है, तो बिलकुल पेशन से आप अपने काम करते रहिएगा, बिलकुल पेशन लेस मत हो जाएगा, नहीं तो आपको नुकसान उसमें हो सकता है, पार्टनर के सेहत का ध्यान रखने की बहुत अदेका विशक्ता है, वही पे पार्टनर के साथ किसी भी तरहां से विवाद में ना पढ़ें, इस चीज का ध्यान रखें, अगर बहस करते हैं, किसी भी तरहां की परिशानी पार्टनर के साथ आपको होती है, तो ये जो चीज़े आपके रिष्टे में इस समय पर दरार लेकर के आ सकते हैं तो इस चीज़ का थोड़ा ध्यान रख करके चलें और वार्तल आप जो है अपने पार्टनर से बहुत यसोग समझके करें नियंतरन रखें अपने उपर आपके लिए यही बहतर रहेगा वहीं पर बात करेंगे अगली राशी जिसका प्रभाव नकरात्मत पढ़ सकता है तो कुम्ब राशी की बात करेंगे किसी पर भी इस समय पर बहुत जादा विश्वास करके ना चले भरोसा यदी करेंगे especially धन से समबंद अगर आप भरोसा करेंगे तो इस से आपको नुकसान पहुंचेगा तो इसलिए बहुत अननिसिसरी आप विश्वास करके ना चले नहीं तो आपको खुद को नुकसान हो सकता है शत्रों से इस समय पर हानी हो सकती है तो इस चीज़ को ध्यान रख करके चलें, कि वाद वीवाद में ना पड़ें, अगर विवाद में आप पड़ जाते हैं, यर ऐसा कोई विवाद आप उतपन कर लेते हैं, जिसमें आप खुद ही फसें, तो इससे आपको खुद को नुकसान हो सकता है तो कुछ चीज़ों का ध्यान रख करके चले अपने शत्रों से बच करके रहें और साथ हे साथ किसी पर भी विश्वास करके ना चले इस चीज़ का ध्यान रहें अब हम बात करेंगे अगली राशी यानी मीन राशी की मीन राशी वालों को इस समय पर बहुत अदिक ध्यान रखने के अविश्रकता है मीन राशी वाले जो है इस समय पर अपने स्वास्ता का ध्यान रख करके चले कोई पुराना रोग हो सकता है जो इस समय पर आपको परिशानी दे सकता है, वापस से ओभर सकता है तो पुराने रोग से आप बच करके रहें, मैं आपको यही सलहा देना चाहूंगी वही पर अगर कोई काम आप कर रहे हैं या कोई भी कारे आप करने के लिए सोच रहे हैं और अपने स्वास्त का ध्यान रख करके चलिए अगर कोई पुरानी चोट है या कोई ऐसा आपको रोग है जो आपको परिशानी दे रहा था तो उसको नजर अंदाज ना करें फौरण ही मेडिकल चेक अप कराएं तो यह जो राशिया है इन पर चंद्रक रहन का नकरात्मत प्रभाव पर सकता है तो आपको बहुत अधिक ध्यान रखने के विशकता है इसके अलावा चंद्रदेव की उपासना जरूर करें और साथे साथ भगवान शिव की उपासना करना भगवान शिव के मंतरों का जब जब करना, नमस्षिवाय मंत्र का जब करना, महमरितिन जे मंत्र का जब करना, बहुत ही लापकारी साबित होगा, तो और भी ऐसे खास विशे, लेकर के आऊंगी मैं केवल आस्टरो तक पे, देखते रही आस्टरो तक और साथे साथ फेस्बुक, यूट्यूब से भी आप आ आस्टरो तक डॉट कॉम पे लोगन जबूर करें, फिलाल के लिए मुझे दीजियो इजाज़त, नमस्कार, जै श्री राले,